नमस्कार साथियों, आज हम इस समय खड़े हैं हमारे शरबती गेहूं के प्लॉट में। मेरे पीछे आप जो फसल देख रहे हैं ये शरबती गेहूं है सी 306। ये ऑथेंटिक ओरिजिनल शरबती गेहूं हमने यहाँ लगाया है और इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड रहती है और डिमांड इतनी ज़्यादा कि मैं पूरी नहीं कर पाता हूँ। सप्लाई कम है, डिमांड ज़्यादा है और ये आप लोगों का प्यार है कि इस लेवल तक नर्मदा प्राकृतिक फार्म का ये जो गेहूँ है पहुँचा है। इसका जो क्वालिटी है, इसका जो टेस्ट है, बहुत ही शानदार रहा है और बहुत अच्छा रिस्पांस कस्टमर से हमको मिला है। तो आज शरबती गेहूं के ऊपर ये वीडियो है कि 35 दिन बाद फसल की क्या स्थिति है, क्या स्टेटस है। ये शरबती गेहूं हमने करीब 35 दिन हो गए हैं इसको लगाए हुए और बहुत ही शानदार इसकी टिलरिंग है इस समय, बहुत ही अच्छी ग्रोथ है इस समय। पत्तों का जो कलर है, उसका जो टेक्सचर है ग्रीन का, बहुत ही शानदार है। इसमें हम एक पानी दे चुके हैं, 30 दिन बाद हमने इसमें पानी दिया है। और जैसा कि मैं पहले भी कई वीडियोस में बता चुका हूँ, शरबती गेहूं में सिर्फ एक पानी देना होता है पलेवा के बाद। यानी कि अगर आपकी मिट्टी में नमी नहीं है तो हम शुरू में पलेवा करते हैं, मिट्टी को गीला करते हैं, उसके बाद हम इसकी सोइंग करते हैं। सोइंग करने के बाद 30 दिन बाद हम इसमें पहला पानी देते हैं। और अगर कई साथियों ने पूछा था कि क्या सिर्फ एक पानी में शरबती गेहूं हो जाता है, तो बिल्कुल ये वैरायटी ही ऐसी है कि इसमें सिर्फ एक पानी देना होता है। आप चाहें तो इसमें दो पानी दे सकते हैं और दूसरा पानी करीब सत्तर अस्सी दिन के आसपास आप इसमें दे सकते हैं, लेकिन अभी तक मैंने सिर्फ एक ही पानी इसमें दिया है और आ, शायद इसमें हम एक ही पानी दें पूरे ग्रोइंग पीरियड के दौरान। तो इस खेत में हमने बरसात में ढेंचा लगाया था और ढेंचा लगाने के बाद हमने ये शरबती गेहूं इसमें बोया है। थोड़ा सा मैं आपको यहाँ दिखाना चाहूँगा, आप देखें किस तरह की ग्रोथ है, बहुत ही अच्छी टिलरिंग है। पत्तों का कलर आप देख सकते हैं, एक शाइनी एक टेक्सचर इसका ग्रीन का है, जो बाकी गेहूं के मुकाबले अगर मैं मैंने बाकी एरिया में मैंने बंसी भी लगाया है, खपली भी लगाया है, और इसका जो पत्तों का कलर है वो बाकी गेहूं के तुलना में थोड़ा अलग रहता है। बाकी गेहूं के थोड़ा डार्क ग्रीन रहता है, ये थोड़ा सा लाइटर शेड में है, लाइटर ग्रीन तरफ है। और एक एक और तरीके से पहचान हम कर सकते हैं, अगर खेत में तीन चार तरह के गेहूं की फसलें लगी हैं, गेहूं की वैरायटी लगी है, तो इसके पत्तों से देख के समझ में आ जाता है कि ये शरबती गेहूं है। और पीछे आप पूरा जो देख रहे हैं, आखिरी तक जो आपको हरियाली इसमें दिख रही है, ये पूरा शरबती गेहूं है। राइट मेरे लेफ्ट में बंसी है, खपली है। तो ये पूरा जो नर्मदा प्राकृतिक फार्म का जो एरिया हमने 12 एकड़ में है, इसमें हमने शरबती गेहूं, बंसी गेहूं, खपली गेहूं, मसूर और चना हमने लगाया है। शरबती गेहूं की आगे की जो प्रोसेस है, प्रो, प्रोग्रेस है, हम समय समय पर आपको देते रहेंगे। इस समय अभी तक हमने इसमें कोई स्प्रे नहीं किया है और ना ही कोई हमने घनजीवामृत इसमें दिया है। पिछले कई समय से हमने घनजीवामृत देना बंद कर दिया है और खेत अभी गीला था तो अभी हम इसमें जीवामृत का स्प्रे नहीं कर पाए हैं। आ, एक दो दिन में हम इसमें जीवामृत का स्प्रे करेंगे और कोशिश करूंगा उसका भी वीडियो मैं आप तक लेकर आऊँ कि किस तरह से हमने इतने बड़े स्केल में, इतने बड़े एरिया में जीवामृत का स्प्रे स्प्रे किया है। हमारे पास ट्रैक्टर माउंटेड स्प्रे पंप है जिसकी मदद से हम इस इतने बड़े एरिया में आसानी से स्प्रे कर लेते हैं। तो उसके ऊपर भी मैं कोशिश करूंगा वीडियो आप तक लेकर आऊँ। शरबती गेहूं से रिलेटेड अगर आपके कोई भी प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। और शरबती गेहूं अगर आप बुक करना चाहते हैं तो अभी आप कर सकते हैं। स्क्रीन पर जो आपको नंबर दिख रहा है, इस नंबर पर आप WhatsApp करके शरबती गेहूं की बुकिंग कर सकते हैं। डिमांड बहुत ही ज़्यादा रहती है और मैं सच में पूरी नहीं कर पाता हूं। तो कई साथी ने मुझे बोला था कि बीज के लिए उनको चाहिए, घर के खाने के लिए उनको चाहिए, लेकिन मैं उन लोगों से माफ़ी मांगना चाहता हूं कि मैं उनकी जो डिमांड है वो पूरी नहीं कर पाया, क्योंकि सच में डिमांड इतनी ज़्यादा थी, मेरे पास लिमिटेड स्टॉक था जो मेरा हार्वेस्ट होते टाइम ही पूरा बिक गया था। तो अभी से एडवांस बुकिंग आनी चालू हो गई है, तो मैं इस सीज़न तक नहीं रख पाता हूँ गेहूँ। तो जब भी मेरा हार्वेस्ट होगा, अप्रैल के आसपास इसका हार्वेस्ट होगा, तो ये फरवरी मार्च तक हम ऑर्डर देना शुरू कर देंगे, तो उसी टाइम पूरा स्टॉक हमारा ख़त्म हो जाता है। तो साथियों, इसी नोट पे मैं आपसे विदा लेना चाहूँगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिए, शेयर करिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वो बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। और इसी तरीके से प्यार और आशीर्वाद आपका बनाए रखें। बहुत बहुत धन्यवाद।